हेलो गाइस और स्वागत है आप सभी काई कौन नई वीडियो में तो गाइस आज की स्वाली वीडियो में आप लोगो बताने वाला हूँ कैसे आप लोग Minecraft Pocket Edition में जल से जल डायमंड्स पा सकते हो और यह सबसे जादा easier way होने वाला है और इसमें मैं आपको सिर्फ एक ही तरीका बताने वाला हूँ जिस तरीके से आप लोग सबसे जल्दी डायमंड्स पा सकते हो और सिर्फ 10 मिनट के अंदर देखना में कितने डायमंड्स पाया हूँ और सबसे ज्यादा डायमंड्स पे मिल जाते हैं तो मैं 10 मिनट यहां पर स्ट्रिफ माइन करूंगा जब तब लोग को एंड डिजल दिखाऊंगा कि में कितने डायमंड्स मिले और नेदरेट की अगर आप लेकास पिकक्स नहीं है तो कोई बात नहीं आप लोग यहां पर आपके पास फॉर्चुन 3 और एंबरिंग 3 होना काफी जरूरी है एफिशंदी 5 होगा तो और भी आपको हैल्प मिलेगी तो सबसे पहले हम लोग माइनस 58 पर पहुँच गया और इसके बास ट्रिफ माइनिंग जो यहां भी मैं शुरू करने वाला हूं तो सबसे पहला रू हमने कोई आने नहीं वाला जैसी को अप्सक्रिक्शन आएगा वैसी आप लोगो मुड़ जा रहा है जैसी मुझे भी आगे लावा मिलेगा तो मैं वैसे ही मुड़ जाओंगा अभी आप लोग देखना तो मैं ऐसी मुड़ता रहूंगा और आप लोग को सीधा एंटेजल यहां पर देखने को मिलेगा तो आप देख सकते हो तो आप सीधा आप लोग एंटेजल देखोगे तो वह काफी जादा बढ़िया होगा झालीरा तो मैं पपे लोग लोग उिसेमेझेख सेखने के लोग करे दोगा चाहँ मैं देखंयों को सीधा-धिने 9.त। एंग Coboil verbal design क लोग बग्यास तो गाइस एंड बिस्ट आप ने देख लिए 33 डायमेंड्स है मेरे पास तो यही बेस्ट वे हैं लोग जो कहते हैं केव में जाओ यह सब कुछ नहीं मैं सिर्वाइब करो काफी इजी वे हैं आप लोग के लिए डायमेंड माइन करने का और आप लोग को आशी वीडिल को लाइक कर देना चैनल को सब्स्राइब कर देना